So hello friends, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। जैसे कि आपको पता ही है कि एसएससी स्टेनो का नोटिफिकेशन कल आपका जारी हो गया है। 20 अगस्त तक के फॉर्म आ चुके हैं। यहाँ आप लोगों को तैयारी और ज़ोरों शोरों से करनी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि अब आपके सामने फॉर्म भी आ चुका है। अब आपके सामने एक टारगेट है, इसको अचीव करना है, पूरी मेहनत करनी है, हमें जितनी मेहनत कर सकते हैं। दोस्तों हमने भी आप लोगों के लिए बहुत सारे प्लान बना दिए हैं, बहुत सारे स्ट्रेटेजी बना दी है, लेकिन वर्क उस पर आपको ही करना होगा। यस, तो थोड़ी सी मेहनत बढ़ा दीजिए अपनी, जितनी मेहनत आप बढ़ा सकें अपनी, क्योंकि मेहनत करने वालों को ही मिलेगी सफलता। साथ ही साथ बच्चों थोड़ा सा अपना जो स्ट्रेटेजी है वो भी आपको चेंज करनी होगी अपनी पढ़ाई के प्रति। यस, जो बच्चे हमारे से जुड़े हुए हैं पेड कोर्स के माध्यम से और जो हमसे जुड़े हुए हैं यूट्यूब के माध्यम से, उनसे भी कहना चाहूँगा कि हमने स्पेशल बैच बनाया हुआ है Target Steno के लिए। अगर आपको वो बैच ज्वाइन करना हो हमारा तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से हमारा नंबर मिल जाएगा और जानकारी ले सकते हैं बैच की, क्योंकि प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, वो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। हमने उसमें ओनली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ही रखा है। M B Kiran, S P Bakshi, mirror of common error, बहुत सारे बुक्स से हमने रखा है उसके अंदर। ओके गाइस, तो खूब मेहनत कीजिए और खूब आगे बढ़िए। शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो को बच्चों। आज का है हमारा अल्फ़ाबेट ए। अभी इसके खूब सारे इडियम्स मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका था। आज हम लोग बात करेंगे उससे आगे के इडियम्स की। यस गाइस, चलिए यहाँ पे ध्यान देंगे हम लोग इडियम्स पे क्या कह रहा है। पहला इडियम है हमारा ऑल ईयर्स। ऑल ईयर्स, ये आपके सामने दिख रहा है आपको इडियम पहला। क्या कह रहा है बच्चों पहले इडियम में, जरा ध्यान दीजिएगा। ऑल ईयर्स का मतलब होता है बच्चों सुनने को उत्सुक, सुनने को उत्सुक, ऑल ईयर्स यानी कि ready and eager to listen. अगला है बच्चों ऑल ग्रीक। क्या है बच्चों? ऑल ग्रीक। देखिए बच्चों <clears throat> ग्रीक एक ऐसी लैंग्वेज है जो आपकी समझ से परे है, मेरी समझ से परे है। अगर उसको लिख दिया जाए कहीं तो हम उसको नहीं समझ पाएंगे। तो ऑल ग्रीक का मतलब कोई ऐसी चीज़ जो आपकी समझ से परे हो, अनजान हो, यानी कि अनफेमिलियर। क्या हो गया आपके लिए वो? अनफेमिलियर। ऑल ग्रीक, समझ से परे। अगला है बच्चों all in the same boat, यानी कि सभी का एक ही बोट में सवार होना, यानी कि सभी का एक जैसी परिस्थिति में होना। क्योंकि सभी लोग अगर एक ही बोट में होंगे तो समझो सभी एक ही परिस्थिति में हैं। जिस परिस्थिति में आप हैं उसी परिस्थिति में वो है, जिस परिस्थिति से आप गुजर रहे हैं उसी परिस्थिति से दूसरा भी गुजर रहा है। तो all in the same boat यानी कि समान परिस्थिति में होना।
Everyone in the same condition. All moonshine, बच्चों ऑल मून शाइन आपका आइडियम बड़ा प्यारा आइडियम बना है। बच्चों को पता है कि जो अर्थ पे जो सोर्स ऑफ एनर्जी है वो आपका सन है, सोर्स ऑफ लाइट भी आपका सन ही है। मून का अपना कोई लाइट नहीं है, और जिनका अपना कोई लाइट नहीं होता है उनको बोलते हैं नॉन ल्यूमिनस। लेकिन वो कह रहा है कि ऑल मून शाइन यानी कि जो भी सब कुछ है वो मून शाइन से ही है, तो यानी कि एक पूरा तरीके से झूठ होना, एक खुल के बिल्कुल एक झूठ होना, ऑल मून शाइन। क्या हो जाएगा बच्चों ये ऑल मून शाइन यानी कि बिल्कुल पूर्ण रूप से असत्य चीज कोई, कंप्लीट लाइज, एकदम झूठी। All one's night might and main, बच्चों माइट बोलते हैं ताकत को भी, माइट का इस्तेमाल हम लोग ताकत के लिए इस्तेमाल किया करते हैं और माइट आपकी संभावना के लिए भी होता है। All one's might and main यानी कि अपनी पूरी क्षमता के साथ में, पूरी ताकत के साथ में, one's full capability and energy, पूरी शक्ति या क्षमता के साथ में। ऑल थम्स, बच्चों एक ऐसा व्यक्ति जो हर काम को अपने थंब यानी कि अंगूठे से करता हो, यानी कि काम को बेढंगे ढंग से करने वाला, क्योंकि अंगूठे का इस्तेमाल सिर्फ चीज़ों को पकड़ मजबूत करने के लिए किया जाता है, काम करने के लिए नहीं। तो काम को बेढंगे तरीके से करने वाला ऑल थम्स। अल्मा मैटर, बच्चों अल्मा मैटर बोलते हैं जहाँ से आपने शिक्षा दीक्षा प्राप्त की हो उसको बोलते हैं अल्मा मैटर। वो कॉलेज, वो स्कूल, वो institution, the school college one had attended in education, पढ़ाई का पहला स्थान स्कूल या कॉलेज। अल्टर ईगो, बच्चों अल्टर ये जो वर्ड आप देख रहे हैं ये वर्ड है हमारा अल्टर। इस अल्टर का मतलब होता है बच्चों एक्सचेंज, एक तरह से समझ लीजिएगा अदला बदली। ईगो मतलब भावनाएँ, तो कोई ऐसा मित्र जिसके साथ आप अपनी भावनाओं को अदला बदली कर सकते हैं, यानी कि जिसे आप अपने दिल की सारी बात बता देते हैं और वो भी आपको अपने दिल की सारी बात बता देता है, एक ऐसा खास मित्र, एन इंटीमेट फ्रेंड्स, बहुत नज़दीकी दोस्त। आगे देखिए क्या कह रहा है बच्चों यहाँ पे, always a bridesmaid never a bride. समझिए बच्चों यहाँ से ब्राइड्स बोलते हैं दुल्हन को, मेड बोलते हैं नौकरानी को। हमेशा नौकरानी बनना, कभी भी ब्राइड ना बनना, कभी भी ब्राइड ना बनना, यानी कि कभी भी मुख्य भूमिका में ना होना, हमेशा सेकंड उसमें होना। Never the most important person in a particular situation. An eye for an eye, यानी कि अगर कोई आपको आँख दिखा रहा है तो उसे आँख दिखाना, यानी कि जैसे को तैसा करना, यानी कि tit for tat, tit for tat, यानी कि सेम वैसे ही करना जैसा कोई आपके साथ में करे, जैसे कि तैसा।
अगला है बच्चों आपका आयरन will. Iron will मतलब बच्चों विल माने बोलते हैं इच्छा को, विल माने होगा भी, विल माने वसीयत भी। आयरन मतलब लोह जैसी, लोह जैसी दृढ़ इच्छा रखने वाला, यानी कि स्ट्रॉन्ग विल पावर, मजबूत इच्छा शक्ति वाला। अगला बच्चों एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। देखिए याद रखिएगा कि घर में एप्पल एक है और खाने वाले दो लोग, तो गैस यहाँ पर क्या होगा आपका कि झगड़ा बढ़ जाएगा। एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड मतलब झगड़े की जड़। यस, क्या हो जाएगा आपका ये झगड़े की जड़। याद रखें कि खाने वाले बच्चे घर में दो हैं और एप्पल सिर्फ एक। एन इश्यू ऑफ कंट्रोवर्सी और डिस्प्यूट, विवाद या झगड़े का जड़। अगला है आपका apple pie order. Apple pie order यानी कि बच्चों साफ सुथरा और सुव्यवस्थित, यानी कि आप रेस्टोरेंट में गए और रेस्टोरेंट में आपने कुछ भी बेढंगी चीज़ नहीं मंगवाई, आपने उससे एप्पल मंगवाया और पाई यानी कि केक्स वगैरह मंगवाए बस, और ये खा के आप घर, तो यानी कि एक साफ सुथरा और सुव्यवस्थित ऑर्डर देना। आर्म चेयर क्रिटिक मतलब बच्चों एक ऐसा व्यक्ति जो चेयर पर बैठा हुआ है आर्म वाली, उस पर हाथ रख के सिर्फ, और आपको वहीं से इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि इस काम को ऐसे नहीं ऐसे करना है और इस काम को ऐसे नहीं ऐसे करना है। मतलब जो सिर्फ बैठा बैठा इंस्ट्रक्शन दे रहा है, कर कुछ नहीं रहा है, उसे बोलते हैं arm chair critic. Arm chair critic, one who speak critically on topics, मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत आलोचनात्मक तरीके से बात करता हो, one's actually knows little or nothing about it, जिसके बारे में उसे जरा भी ना पता हो। कमाल की बात तो ये है। आगे बढ़िएगा। अगला है आर्म्ड टू टीथ, यानी कि बिल्कुल पूरी तरह हथियारों से लैस होना। छोटा बच्चा जब होता है बच्चों, उसको जब सबसे पहली पावर मिलती है वो दांतों से ही मिलती है और नखून से। तो एक ऐसी आर्मी जो बिल्कुल दांतों तक हथियारों से भरी हुई है, मुंह तक यानी कि, तो आर्म टू द टीथ मतलब आर्म कंप्लीट विद वेपन्स, हथियारों से लैस होना, हथियारों से भरा हुआ होना पूरी तरह से। अगला बच्चों around the clock. Around the clock मतलब बच्चों आप समझिएगा कि एक घड़ी होती है जैसे कि, और उसके बिल्कुल अराउंड द क्लॉक यानी कि चौबीसों घंटे हर समय, an entire twenty four working hours busy और वर्किंग, यानी कि हर समय व्यस्त होना और काम करते हुए होना, अराउंड द क्लॉक पूरे चौबीसों घंटे। अगला बच्चों एरो इन द क्यूअर। बच्चों क्यूअर बोलते हैं जिसमें वो तीर रखते हैं, जिसमें तीर रखे जाते हैं उसको बोलते हैं क्यूअर। तो एरो इन द क्यूअर मतलब वन ऑफ सेवरल ऑप्शंस और अल्टरनेटिव्स अवेलेबल।
यानी कि एक ऐसा विकल्प जो लक्ष्य हासिल करा दे। जब आपने देखा होगा लॉकडाउन के दौरान रामायण को, तो किस तरह से वो अपने विकल्प इस्तेमाल करते थे, लाइक कभी ब्रह्मास्त्र चला दिया, कभी कोई सा अस्त्र, कभी कोई सा अस्त्र, कभी नागपास, कभी कोई सा, तो इस तरह से बच्चों। अगला है as daft as a brush, यानी कि बच्चों इतना मूर्ख जितना एक ब्रश, यानी कि बिल्कुल मूर्ख होना, वेरी स्टूपिड और फुलिश। यहाँ पे ब्रश होगा आपका, ब्रश नहीं। एज द क्रोज फ्लाइज, बच्चों जो कौवे होते हैं बिल्कुल ये सीधी रेखा में उड़ते हैं, एक के पीछे एक, यस, इसे बोलते हैं एज द क्रोज फ्लाइज, यानी कि एकदम सीधी रेखा में, एकदम सीधी रेखा में, in the most direct path, बिल्कुल सीधी रेखा में उड़ना। एट अ लॉस, बच्चों नुकसान हो जाएगा जब कोई किसी का, तो वो पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाएगा कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, किसको क्या कहना है किसको क्या नहीं कहना है, वो पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाएगा। एट अ लॉस मतलब पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाना, कंप्लीटली कंफ्यूज, कंप्लीटली कंफ्यूज। अगला है बच्चों एट अ स्टोन थ्रो। देखिए याद रखिएगा इसको कैसे याद रखना है, मतलब इतना दूर जहाँ आप लोग पत्थर फेंक सकें और बता सकें वो रहा मेरे सामने घर, या फिर वो जो सामने लगा हुआ है पत्थर वो है मेरा घर, या फिर नॉर्मली बच्चों आपने सड़क पर देखा होगा कि हर एक किलोमीटर के बाद एक पत्थर लगा होता है, तो भैया आप बता सकते हैं कि मेरा घर कितनी दूर है, बस एट अ स्टोन थ्रो, यानी कि सिर्फ एक पत्थर और आएगा और मेरा घर आ जाएगा, यानी कि मात्र एक किलोमीटर दूर। तो कई सारे तरीके हैं इसको याद रखने के, जैसे मर्जी याद कर-, याद रख लीजिएगा। एट अ स्टोन थ्रो का मतलब होता है बच्चों बहुत नज़दीक होना, बहुत नज़दीक यानी कि quite close in terms of distance. At arm's length, at arm's length का मतलब होता है बच्चों अपने से किसी चीज़ को आर्म्स की लेंथ पर रखना, यानी कि उससे दूर रहना, परहेज करना, to avoid coming close to one, किसी चीज़ को अपने पास आने से रोकना और उससे बचना, परहेज करना। अगला है क्रॉस पर्पस, यानी कि आपका उद्देश्य कुछ और और उसका उद्देश्य कुछ और, यानी कि एक दूसरे के बिल्कुल विरोधी होना, क्रॉस पर्पस होना। जैसे कि आप देखते हैं कि जब दो विरोधी देशों की वार्तालाप चलती है तो वहाँ पर तलवार को ऐसा रख दिया जाता है, यानी कि विरोधी पर्पस के दो लोग जो है बातचीत कर रहे हैं, क्रॉस पर्पस। यस, चलिए आगे बढ़ते हैं। एट डैगर्स ड्रॉन, बच्चों डैगर बोलते हैं खंजर को, कृपाण को, सिखिज्म में जो रखी जाती है अपने पास में, तो एट डैगर्स ड्रॉन मतलब कृपाण खींच लेना, यानी कि तलवार बाहर निकाल लेना, तो in serious disagreement and even ready to fight, यानी कि शत्रुतापूर्ण एट लार्ज यानी कि बच्चों, लार्ज मतलब बाहर परे, एट लार्ज मतलब कानून की पकड़ से बाहर, still not cut by law. At loggerhead, at loggerhead मतलब बच्चों विरोधी या शत्रुतापूर्ण, in conflict with someone. To loose end, बच्चों लूज एंड मतलब वो एंड यानी कि वो सिरा जो बिल्कुल लूज एंड है, without any regular occupation and unsettled, यानी कि बेरोजगार और बेचैन, बेरोजगार और बेचैन, टू लूज एंड। आगे बढ़ते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर अगले पर अगले इडियम से, ये आपके आगे के इडियम है, इनको पढ़ते हैं बच्चों क्या कह रहा है यहाँ पर। एट ओड्स, ओड बोलते हैं बच्चों विषम को, यानी कि सबसे अलग को। लाइक अगर मैं आपसे कहूँ यहाँ पर कि two four six eight nine ten twelve fourteen, तो इनमें जो सबसे ओड है वो आपका नाइन हो जाएगा, क्योंकि ये आपको उस रूल को फॉलो नहीं करा जिस रूल को सही फॉलो कर रहे हैं। दूसरी बात, ये सभी एक इवन नंबर है और नाइन आपका एक ओड नंबर है, तो यानी कि बिल्कुल अलग होना, विचारों में विरोधी होना, विचारों में विरोधी होना, at loggerheads. At one's wit end, मतलब विट मतलब बोलते हैं अक्ल को, एंड मतलब अंत हो जाना, यानी किसी की अक्ल का पूरी तरह से अंत हो जाना, यानी कि पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाना, कंप्लीटली कंफ्यूज्ड, कंप्लीटली कंफ्यूज्ड, पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाना। अगला है एट रैंडम, यानी कि बिना कारण के, विदाउट एनी रीजन और प्लानिंग, एट रैंडम। एट सी, बच्चों समुद्र के बीच में जब आप पहुंच जाएंगे तो आप पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाएंगे कि जाना किधर है, क्योंकि चारों तरफ आपको सिर्फ पानी ही पानी दिखाई देगा। यस, तो एट सी मतलब पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाना, पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाना, यानी कि एट सी। अगला है एट सिक्सेस एंड सेवन्स, यानी कि चीज़ों का तितर बितर हो जाना, इधर उधर बिखर जाना, डिसऑर्गेनाइज्ड हो जाना। आगे ध्यान दीजिएगा। एट स्नेल्स पेस, बच्चों स्नेल्स बोलते हैं घोंघे को जो बहुत स्लो, बहुत धीमी स्पीड से चलता है। पेस यानी कि गति, एट स्नेल्स पेस मतलब बहुत धीमी गति से चलना, बहुत स्लो स्पीड से चलना, with a very slow speed, धीमी गति से। अगला है at the drop of a hat, hat बोलते हैं टोपी को, ड्रॉप आने गिरना, यानी कि आपके सिर से आपकी टोपी गिर गई है और गिरते आपने उसे उठा भी लिया है बिना किसी देरी के, तो इंस्टेंटली विदाउट डिले, बिना देर किए, बिना देर किए, without delay. At the end of one's tether, बच्चों टीथर बोलते हैं खुंटे को, उस खुंटे को जिस पर जानवर को बांध दिया जाता है, जिस पर जानवर को बाँध दिया जाता है उसे बोलते हैं खुंटा। यस, ज़रूर जानते होंगे आप लोग। At the end of one's tether, अगर इसी को बाँध दिया जाए तो वो एक लिमिट में बन जाएगा कि वो किस लिमिट तक जा सकता है और किस लिमिट तक रुक सकता है, यानी कि इससे आगे वो नहीं जा पाएगा। तो उसकी सहन शक्ति की अंतिम सीमा तक, सहन शक्ति की बिल्कुल अंतिम सीमा तक, at the end of one's tether. अगला है एट द फर्स्ट ब्लश, यानी कि पहली नज़र में। एट द फर्स्ट ब्लश मतलब बच्चों बिल्कुल पहली नज़र में, एज अ फर्स्ट इंप्रेशन। यहाँ एट वेरिएंस विद, बच्चों वेरिएंस का मतलब होता है विविध, अलग अलग, तो किसी से भिन्न होना, किसी से भिन्न, वेरिंग फ्रॉम समवन। ये बच्चों दो तरह के वर्ड होते हैं हमारे पास, एक तो होता है वेरी, वी ई आर वाई जो कि एक एडवर्ब है, एक होता है वी ए आर वाई जो कि वर्ब है। वेरी मतलब अलग, भिन्न या विभिन्न होना। अगला है एवरेज इटसेल्फ आउट, यानी कि बिल्कुल अनुपातिक होना, बिल्कुल ऐसा होना जो संतुलन बनाए रखे बस। To produce a result that balance the situation, ऐसा रिजल्ट जो बिल्कुल बस बैलेंस बना कर रखे बस, एवरेज इटसेल्फ आउट। अगला है ऑ इंस्पायरिंग, यानी कि ऑ मतलब भय, एक ऐसा कोई चीज जो बिल्कुल भय पैदा कर दे, भय पैदा करने वाला, creating fear because of respect, लेकिन बिकॉज ऑफ रिस्पेक्ट, कोई आपके घर में बड़ा है और आप सब उससे डरते हैं, इस तरह से समझ लीजिए। यस, कोई व्यक्ति होता है ना परिवार में, सबके परिवार में से कोई व्यक्ति होता है जिसे सब जने डरते हैं, बिल्कुल उसके लिए काम हो रहा है। एक्स टू ग्राइंड मतलब अपना उल्लू सीधा करना, अपना स्वार्थ सिद्ध करना, हैविंग सम सेल्फिश मोटिव, यानी कि याद रखें इस तरह से बच्चों के मतलब आपके पास एक एक्स है, हालाँकि कुल्हाड़ी का इस्तेमाल ग्राइंड यानी कि पीसने के लिए नहीं करते हैं, लेकिन मजबूरन अगर आपको अपनी चटनी बनानी पड़ जाए खाने के लिए तो आपने कुल्हाड़ी से या फिर समझ लो कुल्हाड़ी के ऊपर रख करके ही बना ली। यस, तो एक्स टू ग्राइंड। नॉर्मली जंगल वंगल में जब काम करते हैं कोई व्यक्ति तो वहाँ पर वो आम आम तोड़ ताड़ करके उसको फाड़ फोड़ करके वहीं उसी रोटी खा लेते हैं। तो एक्स टू ग्राइंड मतलब अपना उल्लू सीधा करना, अपना स्वार्थ सिद्ध करना। तो दोस्तों यहाँ पर ये आपके ए के सभी अल्फ़ाबेट खत्म होते हैं। इसके बाद जो हमारे अल्फ़ाबेट शुरू होंगे वो होंगे बी के। फिर हम बात करेंगे बी अल्फ़ाबेट्स की, उसके बाद में हम लोग बात करेंगे सी अल्फ़ाबेट की। बी के हालांकि बहुत सारे अल्फ़ाबेट हैं, थोड़ी मेहनत उस पर ज़्यादा करनी होगी, लेकिन कोई बात नहीं, साथ लगे रहिएगा, इसी तरह से प्यार देते रहिएगा, हम लोग लगातार आपके लिए वीडियोस लाते रहेंगे। ओके दोस्तों, फिलहाल चलते हैं, लेते आपसे विदा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैव अ नाइस डे।